हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है the area of a square is 289 centimetre square, find the length of its diagonal. तो देखिए इसमें हमें क्या करना है। ये क्या कह रहा है कि एरिया ऑफ स्क्वायर कितना है, 289 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है, 289 सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस क्वेश्चन को हम डायरेक्टली भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर एरिया ऑफ स्क्वायर हमें गिवन है, कितना है दोस्तों, 289 सेंटीमीटर स्क्वायर है। अब ये 289 किसका स्क्वायर होता है दोस्तों, 17 का स्क्वायर होता है। और हमें पता है कि लेंथ ऑफ diagonal क्या होती है दोस्तों, रूट टू टाइम्स उसकी लेंथ ऑफ diagonal क्या होती है दोस्तों, रूट टू टाइम्स क्या होता है, साइड होता है ऑफ स्क्वायर, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम डायरेक्टली भी कर सकते हैं। इसका आंसर कितना आएगा दोस्तों, सेवनटीन रूट टू इसका आंसर आएगा। अब हम इसे बेसिक से करेंगे, ठीक है दोस्तों, अब हम इसे बेसिक से करेंगे। तो सबसे पहले एरिया ऑफ स्क्वायर हमें दिया गया है। तो देखिए दोस्तों मैं एक तो देखिए दोस्तों मैं एक स्क्वायर को यहाँ पर बना लेता हूँ। और स्क्वायर में क्या होता है दोस्तों, ये साइड, ये साइड, ये साइड, चारों साइड क्या होती है दोस्तों, सेम होती है, ठीक है। तो मैं इसे नेम दे देता हूँ जैसे एक्स, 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 ठीक है दोस्तों। एक्स सारी जो साइड्स है उसको एक्स से मैंने डिनोट कर दिया, ठीक है दोस्तों, मैंने इसे रिप्रेजेंट कर दिया। अब क्या कह रहा है कि जो ये एरिया है, इसकी जो एरिया है दोस्तों, ये क्या है, 289 सेंटीमीटर स्क्वायर है, ठीक है दोस्तों, 289 सेंटीमीटर स्क्वायर है। और हमें क्या पूछा है, find the length of its diagonal. अब हमें क्या पूछा है दोस्तों, इसका जो लेंथ है ना, ये देखिए, ये जो है, ये जो लेंथ होती है दोस्तों diagonal की, हमें diagonal की लेंथ पूछी है, ठीक है दोस्तों, हमें diagonal की लेंथ दोस्तों, diagonal की लेंथ पूछा है। अब देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमें क्या करना है, इसमें area of square, area of square क्या होता है दोस्तों, देखिए एरिया ऑफ स्क्वायर होता है एक्स का। जैसे हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे तो हमने यहाँ पर साइड का क्या लिया है दोस्तों, डिनोट किया है एक्स से, तो एक्स का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, हमारा एरिया होगा, ठीक है। फिर लेंथ ऑफ diagonal क्या होती है, देखिए ये जो लेंथ ऑफ diagonal होती है, देखिए लेंथ ऑफ diagonal क्या होती है, लेंथ ऑफ diagonal होती है दोस्तों रूट टू टाइम्स क्या हो जाएगी, एक्स हो जाएगी, ठीक है। रूट टू टाइम्स क्या हो जाएगी दोस्तों, एक्स हो जाएगी। तो सबसे पहले हमारे पास एरिया ऑफ स्क्वायर गिवन है, तो 289 हमारे पास गिवन है और एक्स का square 289 is equal to x square, ये हमारे पास आ चुका है। पर हमें एक्स रिक्वायर्ड है, तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड पर क्या कर देंगे, यहाँ पर स्क्वायर रूट लगा देंगे। तो यहाँ पर मैं स्क्वायर रूट लगा देता हूँ और यहाँ पर मैं स्क्वायर रूट लगा देता हूँ। अब स्क्वायर से स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। फोर्टी नाइन किसका स्क्वायर है दोस्तों, 17 का स्क्वायर है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, 17 आ जाएगा। और x की वैल्यू कितनी आ जाएगी दोस्तों, हमारी 17 आ जाएगी, जो हम क्या कर देंगे दोस्तों, इस x में पुट कर देंगे, ठीक है। तो लेंथ ऑफ diagonal कितनी आ जाएगी दोस्तों, रूट टू इंटू सेवनटीन, या हम उसे इस प्रकार पे लिख सकते हैं सेवनटीन रूट टू सेंटीमीटर क्या है दोस्तों, हमारी लेंथ ऑफ diagonal है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में सबसे पहले आपको एरिया ऑफ स्क्वायर गिवन है, तो उसमें से आपको x की वैल्यू निकाल लेनी है। फिर लेंथ ऑफ diagonal हमारा क्या होता है, रूट टू टाइम्स एक्स होता है, तो हम क्या कर देंगे, उसे रूट टू टाइम जो साइड होगी, जो एक्स होगी, उसे मल्टीप्लाई कर देंगे और वही हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, लेंथ ऑफ diagonal हो जाएगा, जो हमारे क्वेश्चन में पूछा गया था। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।